जैसे अंग्रेजों को देश से निकाला था, वैसे ही भाजपा को भी देश से निकालना होगा। ये शब्द है एक बुजुर्ग किसान के shambhu बॉर्डर पर। नमस्कार, मैं BEAUTY GIRI और आप देख रहे हैं National Dastak। जी हाँ, shambhu बॉर्डर पर किसानों को डटे हुए 17वां दिन है आज, और किसान साफ कह रहे हैं कि जितना तंग भाजपा ने किया है उतना तंग किसी सरकार ने हमें नहीं किया है। भाजपा ने हमें बहुत परेशान किया है। किसानों का नाम इस्तेमाल करके वोट तो बहुत बटोरे, लेकिन किसानों के हाथ में दिया कुछ भी नहीं। किसानों के नाम पर, किसान सम्मान निधि के नाम पर तमाम वोट बटोरे, तमाम सुर्खियां लूटी, लेकिन किसानों के हाथ कुछ नहीं लगा। और इसको लेकर किसान लगातार नाराजगी जता रहे हैं। किसान बता रहे हैं इस सरकार की सच्चाई, और सरकार अपने जुमले जो है फेंकने से जरा भी बाज नहीं आ रही है। पूरी खबर पे विस्तार से बात करेंगे, लेकिन पहले जान लें shambhu बॉर्डर, खनौरी बॉर्डर पर जिस तरीके से अफरा तफरी का माहौल रहा पिछले दिनों, और इस बीच शुभकरण की जो हत्या हो गई थी, जो शहादत दी उन्होंने, उसका आज जो है शव यात्रा उनकी निकाली गई, आखिरी यात्रा, और आज उनके अंतिम संस्कार किए, किए जाएंगे। वहीं shambhu बॉर्डर पर तमाम जो नेता हैं, किसान नेताओं ने उन्हें अंतिम यात्रा, अंतिम विदाई दी है और तमाम लोग जो है भावुक हुए हैं उनकी शव यात्रा को देखने के लिए, उसमें शामिल होने के लिए हजारों की संख्या में, बहुत बड़ी संख्या में लोग वहां पर मौजूद हुए, भीड़ लगी हुई थी उन्हें देखने के लिए। और दैनिक भास्कर लिख रहा है, किसानों के दिल्ली कूच पर ऐलान आज, खनौरी बॉर्डर से किसान शुभकरण की आखिरी यात्रा शुरू, बठिंडा में होगा अंतिम संस्कार। और ये 17वां दिन है, लगातार हम आपको बता रहे हैं। shambhu बॉर्डर पर पहुंचे एक्स सर्विसमैन। shambhu बॉर्डर पर आज पंजाब के 5 से 6 जिलों के एक्स सर्विसमैन एकजुट होंगे, किसानों को समर्थन देंगे। इस दौरान वे अपनी मांगों को लेकर भी सरकार के खिलाफ रोष प्रकट करेंगे। तो आपको बता दें कि जो एक्स सर्विसमैन है वो भी किसानों के समर्थन में पहुंच रहे हैं shambhu बॉर्डर पर उन्हें समर्थन देने के लिए, जो पहले देश की सेवा में ही अपनी ड्यूटी दे चुके हैं, काम कर चुके हैं, वो अब किसानों के समर्थन में आ रहे हैं और shambhu बॉर्डर पर पहुंच रहे हैं। पंजाब पुलिस के आईजी सुखचैन गिल बोले हैं कि शुभकरण की बहन को पंजाब पुलिस में कांस्टेबल की नौकरी मिलेगी। तो ये पंजाब पुलिस की तरफ से एक बड़ी जो है बड़ा पहल किया गया है और लगातार जो मांगे हो रही थी उनकी बहनों के लिए लगातार चिंता जताई जा रही थी। इकलौता भाई था जिसकी हत्या जो है, जिसका, जिसकी शहादत हुई, और वो भी आरोप यही लगाए गए कि हरियाणा पुलिस के गोली चलाने से शुभकरण की जो है मौत हुई है और इसके बाद लगातार इतने दिनों तक पोस्टमार्टम के लिए मना कर दिया था। घर वालों ने साफ कहा था कि जब तक हत्यारा पर एफआईआर नहीं होगा तब तक पोस्टमार्टम नहीं किया जाएगा। एफआईआर दर्ज होने के बाद ही पोस्टमार्टम का घर वालों ने परमिशन दिया और उसके बाद अब जो है आज उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। तो पंजाब पुलिस के तरफ से ये ऐलान किया गया है। वहां के आईजी ने सुखचैन गिल बोले हैं कि उनकी बहन को, शुभकरण की बहन को पंजाब पुलिस में कांस्टेबल की नौकरी दी जाएगी। वहीं अमर उजाला लिखता है, दिल्ली कूच होगा या shambhu बॉर्डर पर लगाया जाएगा पक्का डेरा, किसान आंदोलन आज करेगा फैसला। आज 29 तारीख है और किसानों ने साफ कहा था कि 29 तारीख को अपना फैसला बताएंगे, क्या कुछ होगा वो 29 तारीख को सब कुछ बताएंगे। वहीं केंद्र सरकार की बात कर लें तो केंद्र सरकार द्वारा ये लगातार कहा जा रहा है कि सरकार बातचीत करने को तैयार है। अमर उजाला ने लिखा है, केंद्र सरकार किसानों से बातचीत करने को तैयार, मुंडा। केंद्रीय कृषि मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा कि सरकार विरोध प्रदर्शन कर रहे किसानों के साथ वार्ता के लिए तैयार है। वह भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद सोसाइटी की सालाना आम बैठक में इतर बोल रहे हैं। बता दें कि केंद्र सरकार व किसानों के बीच अब तक चार दौर की बातचीत हो चुकी है, पर कोई समाधान नहीं निकला है। फसल के न्यूनतम समर्थन मूल्य की कानूनी गारंटी समेत विभिन्न मांगों को लेकर किसान दिल्ली मार्च पर अड़े हुए हैं और लगातार बातचीत की जा रही है। और वहीं दूसरी तरफ किसानों का भी यही आरोप है कि सरकार जो है, केंद्र सरकार जो है, सिर्फ किसानों का समय बर्बाद करना चाहती है। और राकेश टिकैत ने भी एक बड़ा बयान दिया है कि सरकार ये इन आंदोलन को, इस किसान आंदोलन को चुनाव के बाद तक खींचना चाहती है, इसलिए सरकार सिर्फ किसानों का टाइम पास कर रही है, समय बर्बाद करने का काम कर रही है। एबीपी न्यूज ने लिखा है, किसान आंदोलन उपद्रवियों पर पुलिस का सख्त एक्शन, जब्त होंगे पासपोर्ट, कैंसिल किया जाएगा वीजा। तो आपको बता दें, किसान आंदोलन में जितने भी लोगों को उपद्रव करते हुए पकड़ा गया है उनके वीजा पासपोर्ट रद्द किए जाएंगे। और इस पर एक और हम आपको बता दें कि राकेश टिकैत ने साफ कहा है कि इसमें आरएसएस के भी तमाम लोग घुसे हुए हैं किसानों के समर्थन में, क्योंकि किसानों की जो संख्या है वो बहुत बड़ी संख्या है और इस बीच कुछ लोग ऐसे भी हैं जो आरएसएस के हैं और वो किसानों के बीच घुसकर उपद्रव मचाते हैं, किसान आंदोलन को बर्बाद करने की, बदनाम करने की साजिश करते हैं। तो ये जो है उनका साफ कहना है। और पिछले आंदोलन में भी हमने देखा तो उनके बयानों को और देखे। और इधर जो है हरियाणा सरकार वो किसानों पर सिकंजा कसने के लिए उनके पासपोर्ट और वीजा रद्द करने की जो है बात कर रही है। वहीं न्यूज 18 ने लिखा है, शुभकरण मामले में मर्डर का केस दर्ज, उपद्रवियों के पासपोर्ट होंगे रद्द, इंटरनेट बैन बढ़ा। एक बार फिर से इंटरनेट का बैन जो है वो बढ़ रहा है। और आपको हमने बताया शुभकरण मामले में केस जो है वो अपराध जो है वो दर्ज कर लिया गया है। मर्डर का केस जो था उसे दर्ज करने के बाद ही उनके परिजनों ने पोस्टमार्टम का जो है परमिशन दिया। उसके बाद जो है अब उनके अंतिम संस्कार किए जाएंगे। तो और इसके साथ ही आज 29 तारीख है, आज किसान फैसला करने वाले हैं। इसके साथ जो है वहां तमाम बॉर्डर पर इंटरनेट जो पहले बंद किए गए थे फिर बीच में खोल दिए गए, अब फिर से उन्हें बंद करने का सिलसिला जो है वो जारी हो गया है। हरियाणा सरकार का बड़ा फैसला, हरियाणा के अंबाला में shambhu बॉर्डर पर किसान आंदोलन के दौरान उपद्रव मचाने वाले लोगों की पहचान की गई है। अब उनके पासपोर्ट और वीजा रद्द करने की तैयारी की जा रही है। बॉर्डर पर हरियाणा पुलिस के कैमरों में जो लोग कैप्चर हुए हैं उनका रिकॉर्ड हरियाणा पुलिस पासपोर्ट ऑफिस में भेजने की तैयारी कर रही है। साथ ही हरियाणा पुलिस भारतीय एम्बेसी में उपद्रवियों को फोटो भेज रही है। अंबाला पुलिस के डीएसपी जोगिंदर शर्मा ने बताया कि इन तस्वीरों को भी पासपोर्ट ऑफिस के साथ-साथ मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के भारतीय एम्बेसी में भी भेजे जाएंगे। तो हर तरीके से सिकंजा कसना जो है सरकार का किसानों पर वो पूरी तरीके से तैयार है। और वहीं इसके साथ ही हरियाणा के तमाम उन जगहों पर भी इंटरनेट बैन की जो है सिलसिला वो शुरू कर दिया गया है। वहीं अब ट्विटर की बात कर ले, तमाम लोगों की प्रतिक्रियाओं की बात कर ले, किसान आंदोलन पर क्या कुछ लोग लिख रहे हैं वो भी जानना बेहद जरूरी है। और एक दिल को झकझोर देने वाला, अ, तस्वीर है वो हम आपको दिखा रहे हैं। और ये उस पर जो है एक यूजर ने लिखा है, किसान के लिए तो जीवित रहने की लड़ाई है और उद्योगपतियों के लिए अगली पीढ़ियों के लिए धन जुटाने की। तस्वीर 2017 की है। बिजनौर के सीताराम जी के पास 8 बीघा जमीन है, लेकिन इतना पैसा नहीं था कि दूसरा भैंस खरीद सके, इसलिए खुद ही दूसरे भैंस के स्थान पर लग गए। सह में पत्नी है, पर जब फसल का दाम चाहिए तो इन्हें किसान की बजाय उद्योगपतियों का पेट भरना होगा। और ये तस्वीर देखकर आप किसानों का जो दर्द है वो आप समझ सके कि किस हद तक किसान खेतों में 24 घंटे दिन रात जाग कर, ठंडी हो बरसात हो धूप हो, हर मौसम में बिना किसी छुट्टे के अन्न उगाते हैं और क्या कुछ हालातों में अन्न उगाते हैं। और ये इतने बड़े सब्रवान होते हैं कि पूरी फसल खराब हो जाने के बाद भी सब्र करते हैं कि अगली बार फिर मेहनत करके दोबारा से उगा लेंगे। उन किसानों के साथ उन किसानों को उपद्रवी बताया जाता है और क्या कुछ आरोप नहीं लगाए जाते हैं। इस तस्वीर को आप देखकर समझ जाएंगे किसानों के क्या हालात होते हैं। एक और यूजर ने लिखा है, हम किसान के बालक हैं, हमें विरासत में संघर्ष मिलता है। तो आपको बता दें, और शुभकरण से अगर ये कनेक्ट करें तो साफ दिखता है कि एक किसान लड़का किस तरीके से आंदोलन में शहीद हो गया, संघर्ष करते करते, एमएसपी की मांग करते करते। और जो है सरकार उनकी मांगों को पूरा नहीं कर पा रही है। गर्वित गर्ग ने लिखा है, किसान नेताओं ने शुभकरण को दी श्रद्धांजलि, और लगातार जो है लिख रहे हैं। और इसी के साथ जो है एक और ट्वीट है जो स्मृति ईरानी ने ट्वीट किया है, लिखती है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने पीएम किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत 9 करोड़ से अधिक अन्नदाताओं को 16वीं किस्त के रूप में 21,000 करोड़ से अधिक की राशि डीबीटी के माध्यम से हस्तांतरित की। पीएम किसान योजना के तहत अब तक 3 लाख करोड़ से अधिक की राशि देश के करोड़ों अन्नदाताओं को आर्थिक सहायतार्थ दी गई है। सभी लाभार्थी किसान भाइयों एवं बहनों को हार्दिक बधाई एवं राष्ट्र सेवक मोदी जी के का आभार। और इसमें एक वीडियो उन्होंने साझा किया है जिसमें जो है पैसे धड़ाधड़ किसान के खाते में जाता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इसी से एक सवाल बनता है, क्या shambhu बॉर्डर पर और खनौरी बॉर्डर पर जिन लोगों की शहादत हुई है उनके बारे में आप क्या कहेंगे मैडम? वहां पर जो लोग बैठे हुए क्या पार्टी करने के लिए बैठे हुए हैं, जश्न मनाने के लिए बैठे हुए हैं? अगर आपने इतने किसानों को सहायता दे ही दी है तो आखिर वो लोग वहां पर क्यों बैठे हुए हैं? वहीं अब जिससे शुरुआत की थी वो सुना देती हूँ। एक जर्नलिस्ट ने ट्वीट किया है और जिसमें वो बता रहे हैं, एक बुजुर्ग किसान है और वो क्या कहते हैं, मोदी को बनाने वाला पंजाब है, जैसे अंग्रेजों को देश से निकाला था वैसे भाजपा को भी देश से निकालना पड़ेगा। भाजपा सरकार ने किसानों को सबसे ज्यादा तंग किया, इतना तंग किसी सरकार ने नहीं किया है। ये बुजुर्ग किसान है shambhu बॉर्डर पर और ये साफ मीडिया पर्सन से बात करते हुए कह रहे हैं कि भाजपा सरकार ने बहुत तंग किया है, इसे उखाड़ फेंकना होगा। और वहीं एक और यूजर ने लिखा है कि किसान है अड़ गए हैं, अब यहाँ से खाली हाथ तो वापस नहीं जाएंगे, या ते जीत के जावांगे या फिर लशा जावांगे, या तो जीत के जाएंगे या फिर लाश बनकर जाएंगे, वापस खाली हाथ नहीं जाएंगे। ये किसानों की शपथ है और वहां पर बॉर्डर पर वो आज भी डटे हुए हैं। आज की वार्ता होगी, बातचीत में क्या कुछ होता है, आज किसान नेता क्या कुछ तय करते हैं, हम आपको अपडेट करते रहेंगे। पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।